ये एक Clock का क्वेश्चन है, आप चाहे तो खुद से इसको पहले ट्राई कर लीजिए, उसके बाद ही सॉल्यूशन देखिए। इसमें पूछा जा रहा है कि फाइव ओ Clock और 6 ओ Clock के बीच में कौन सा ऐसा टाइम है जब दो हैंड्स, आवर हैंड और मिनट हैंड coincide करेंगे, एक साथ हो जाएंगे। तो इसको हम लोग दो तरीके से सॉल्व करेंगे। एक तो फॉर्मूला होता है Clock का, जिसको बोलते हैं theta is equal to modulus of thirty H minus eleven M by two, ठीक है। तो अगर ये इसको मॉडुलस बोलते हैं, अगर मॉड आप हटाते हैं तो इसको बोलते हैं plus minus thirty H minus eleven M by two. तो ये एक फॉर्मूला है। यहाँ थीटा होता है angle between hour hand and minute hand, H होता है आवर के लिए, एम होता है मिनट के लिए। तो इस फॉर्मूले को हम यूज करके इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। यहाँ थीटा का वैल्यू क्या है, जीरो। अगर दोनों hands of a clock coincide कर रहे हैं, आवर हैंड और मिनट हैंड दोनों एक साथ है, मतलब दोनों के बीच का एंगल क्या है, जीरो। तो जब यहाँ जीरो है, इस साइड आप प्लस लीजिए या माइनस लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो आप प्लस ही रहने दीजिए। थर्टी एच का वैल्यू क्या लेंगे, पाँच बजे से छः बजे के बीच में, between five o'clock and six o'clock कोई भी समय जो होगा वहाँ एच का वैल्यू फाइव ही आएगा। फाइव ट्वेंटी लीजिए, फाइव थर्टी लीजिए, फाइव फोर्टी एट लीजिए, देखिए आवर के जगह पे हमेशा फाइव ही है। तो फाइव ओ Clock और 6 ओ Clock के बीच में एच का वैल्यू हमेशा फाइव और एम का वैल्यू हमें फाइंड आउट कर लेना है। तो यहाँ से आ गया eleven M by two is equal to one fifty, तो इसलिए m is equal to one fifty into two three hundred by eleven, जो कि सिंप्लीफाई करने से इलेवन टू ज़ा twenty two, eleven twenty seven, three by eleven minute, मतलब पाँच बजे के बाद after twenty seven three by eleven minute दोनों हैंड्स ऑफ अ Clock जो है वो टुगेदर होंगे, एक साथ होंगे, दोनों coincide करेंगे। तो एक तो इस फॉर्मूले से हमने सॉल्व कर दिया। दूसरा एक डायरेक्ट रिजल्ट भी होता है, अगर आपको वो पता है तो वहां से भी आप कर सकते हैं। वो डायरेक्ट रिजल्ट ये है कि आप दोनों हैंड्स जो है, आवर हैंड और मिनट हैंड, दोनों बारह बजे ट्वेल्व ओ Clock एक साथ होते हैं, आप सबको ये चीज़ पता है। उसके बाद ये वन ओ Clock और टू ओ Clock के बीच में one five five by eleven इस टाइम में होंगे बराबर। उसके बाद two ten ten by eleven, three fifteen fifteen by eleven, four twenty twenty by eleven, five twenty five twenty five by eleven, इस पैटर्न में आप याद रख सकते हैं इसको। तो जैसे इसमें पूछा जा रहा है आपसे पाँच और छः बजे के बीच में, फाइव ओ Clock और 6 ओ Clock के बीच में, तो क्या है five twenty five twenty five by eleven, ये वाला। अगर पूछे सेवन और एट के बीच में तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, सेवन थर्टी फाइव, सेवन कौन सा मिनट होता है, thirty fifth minute and thirty five by eleven ऐसे। लेकिन इसके बाद इसको आपको अच्छे से सिंप्लीफाई करना होगा, क्योंकि ये ट्वेंटी फाइव बाई इलेवन जो है इसको जब आप सिंप्लीफाई करते हैं तो ये इलेवन टू जा twenty two, two three by eleven आया, ठीक है। तो ये बेसिकली है फाइव, यहाँ ट्वेंटी फाइव मिनट, यहाँ टू मिनट, तो twenty seven minute three by eleven, तो five twenty seven three by eleven. तो दोनों तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।